नमस्कार, आप देख रहे हैं VatsUvaach और मैं हूं Mukesh Vats. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वर्ष 2024 मीन राशि या लग्न वालों के लिए कैसा रहेगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मीन राशि वालों का स्वास्थ्य कैसा रहेगा, उनके संबंध, उनके पारिवारिक जीवन, आमदनी किस तरीके का होगा, किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सी तिथि महत्वपूर्ण है, और साथ ही मैं कुछ बहुत सरल उपाय भी आप लोगों को बताऊंगा जिनको करते हुए आप अपने वर्ष 2024 को और भी सुगम बना सकते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट वीडियो है, इसको अंतिम तक अवश्य देखिएगा। मेरे वीडियोस यदि आप देखते आए हैं और आपको अच्छे लगते हैं मेरे वीडियोस तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे और कुछ तो नहीं फ्रेंड्स, लेकिन हम लोगों को एक मोटिवेशन मिलता है ताकि हम लोग और भी अच्छे वीडियोस आप लोगों के लिए बना पाएँ। फ्रेंड्स, जब कभी भी पूरे वर्ष की गणना करनी होती है तो हमारे जो चार स्लो मूविंग प्लैनेट्स हैं, गुरु, शनि, राहु एवं केतु, इनकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि ये प्लैनेट्स बहुत लंबे समय तक एक ही जगह पर रहते हैं और इसलिए इनका प्रभाव भी लंबे समय तक हम लोगों के जीवन पर पड़ता है। अब जैसे मैं आप लोगों के स्क्रीन पर कुंडली दिखा रहा हूं, आप देखिए पूरे वर्ष मीन राशि या लगन वालों के लिए शनि आपके ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे, राहु फर्स्ट हाउस में रहेंगे, केतु सेवेंथ हाउस में रहेंगे और यदि देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो साल के पहले चार महीने ये आपके सेकंड हाउस में रहेंगे और सेकंड मई के बाद अगले आठ महीने तक वो आपके थर्ड हाउस में आ जाएंगे। अब चलिए हम लोग वर्ष के प्रिडिक्शन की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देवगुरु बृहस्पति के प्रभावों से करते हैं। फ्रेंड्स, देवगुरु बृहस्पति आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लैनेट है, क्योंकि आपके लगन के लॉर्ड तो हैं ही, साथ ही आपके टेंथ हाउस के लॉर्ड भी हैं। अब देखिए यहां पर आपके टेंथ हाउस और लगन के लॉर्ड अपने कारक भाव में, धन एवं कुटुंब के भाव में बैठे हुए हैं। ये गुरु के लिए एक बहुत अच्छी स्थिति है।
आप यदि देखेंगे तो गुरु दसवें भाव से पांचवें में बैठे हुए हैं, fifth to the tenth house. तो ये क्या है, नौकरी व्यापार में आपको तरक्की दिलाएगा। पहले चार महीने यदि आप कैरियर वगैरह में बदलाव लाना चाहते हैं तो ये बहुत ही उपयुक्त समय हो जाता है। आप यदि नई नौकरी करना चाहते हैं, अपने डिपार्टमेंट में बदलाव चाहते हैं, अपने प्रोफाइल में बदलाव चाहते हैं, ट्रांसफर्स चाहते हैं, तो एक मई 2024 तक का समय आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। स्टूडेंट्स के लिए भी ये समय बहुत ही अच्छा हो जाता है। आप अपने कोर्स में अच्छा करेंगे। यदि प्रतियोगी परीक्षा वगैरह में बैठना चाहते हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। धन एवं कुटुंब भाव में गुरु बैठे हुए हैं तो इस समय में आमदनी में वृद्धि होगी और साथ ही परिवार में भी वृद्धि होगी। कुटुंब भाव में जब भी गुरु बैठते हैं तो घर में किसी का विवाह संपन्न हो सकता है या फिर बच्चों का जन्म हो सकता है। जो लोग विवाहित हैं उन लोगों का वैवाहिक जीवन इस समय में बहुत अच्छा चलता है और आप अपनी परेशानियों पर विजय प्राप्त करते हैं। समाज में आपको अच्छा मान सम्मान मिलता है और सामाजिक कार्यों में भी आप रुचि लेते हैं। आप इस समय में कोई भी इन्वेस्टमेंट वगैरह यदि करना चाहें तो ये समय बहुत अच्छा है, क्योंकि फाइनेंसेस के भाव में जुपिटर बैठे हुए हैं। ऐसे समय में जातक चल संपत्ति, इमूवेबल प्रॉपर्टी खरीदता है। गुरु की आठवीं पर दृष्टि है तो कुछ जातकों को पैतृक संपत्ति में लाभ भी मिलता है और जो लोग भी गुप्त विद्या, तंत्र साधना, मेडिटेशन, हीलिंग वगैरह सीखना चाहते हैं या जो इस क्षेत्र में हैं वो लोग इस समय में अच्छा करते हैं। सेकंड मई के बाद देवगुरु बृहस्पति आप लोगों के थर्ड हाउस में आ जाएंगे और थर्ड हाउस को देवगुरु बृहस्पति का मरण कारक स्थान कहा जाता है। वैसे भी देखिएगा तो आपका थर्ड हाउस जो है वो शुक्र की राशि है, जहां पर बृहस्पति बहुत ज़्यादा सहज नहीं रहते हैं। ऐसे समय में मीन लग्न या राशि वाले जातकों से गलतियां हो सकती हैं और मूलतः किस प्रकार की गलतियां होती हैं? संवाद से संबंधित, आपके कम्युनिकेशन से संबंधित गलतियां होती हैं और इसके वजह से आपको कई तरह की परेशानियां आ सकती हैं। लोग आपको इस समय में मिसअंडरस्टैंड करते हैं, यू आर मिसअंडरस्टूड।
आप कहते कुछ और हैं, लोग समझ कुछ और लेते हैं। कई जातक इस समय में मानसिक रूप से अपने आप को थोड़ा अशांत महसूस करते हैं और शारीरिक रूप से भी थोड़े असमर्थ फील करते हैं। कई लोगों को इस समय में अनावश्यक यात्राएं करनी पड़ती है। अनचाहे ट्रांसफर्स कुछ लोगों को मिल सकता है। पिता के स्वास्थ्य के लिए भी थर्ड हाउस के जुपिटर बहुत अच्छे नहीं माने जाते हैं। ऐसे समय में चाहिए कि थोड़ा सा आप लो प्रोफाइल मेंटेन करके चलें। हालांकि देखिए, लग्न में राहु है, राहु जल्दी आपको लो प्रोफाइल मेंटेन नहीं करने देता है, लेकिन फिर भी आपको प्रयास करना पड़ेगा। सिर्फ यदि देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो थर्ड में जब देवगुरु बृहस्पति हैं तो यदि शांति से लो प्रोफाइल रखकर काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब देखिए फ्रेंड्स, देवगुरु बृहस्पति भले ही अच्छे स्थान में ना बैठे हों, लेकिन देवगुरु बृहस्पति के दृष्टि में अमृत होता है, ये मैं हमेशा कहता हूं। थर्ड हाउस में बैठकर जुपिटर आपके सेवेंथ हाउस को देखेंगे, तो कुछ लोगों के लिए ये वर्ष मई के बाद विवाह की परिस्थितियों का निर्माण करेगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, सेवेंथ हाउस में केतु भी हैं, इसलिए विवाह करने का निर्णय थोड़ा सा सोच समझ कर लेना चाहिए। विशेषकर आपके पार्टनर कौन है इसका ध्यान रखिएगा। केतु वाले सेक्शन में जब मैं आऊँगा तो बताऊंगा ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं। जो लोग बिजनेस में हैं उन लोगों को इस समय में लाभ मिलता है, क्योंकि जुपिटर की दृष्टि है। और जब जुपिटर आपके थर्ड हाउस में आ जाएंगे तो सेवेंथ हाउस में बैठे हुए केतु बिजनेस में जो भी परेशानियां दे रहे थे उन परेशानियों का आप देखेंगे थोड़े कम हो जाएंगे, उसमें सुधार आ जाएगा। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके नाइन्थ हाउस पर भी है और नाइन्थ हाउस पर सेकंड मई के बाद डबल ट्रांजिट का प्रभाव भी पड़ेगा, तो विदेश यात्राओं के लिए ये समय अच्छा हो जाता है। जो लोग भी उच्च शिक्षा में हैं वो लोग भी अच्छा करेंगे और भाग्य का भी साथ आपको ठीक-ठाक मिलेगा। जुपिटर की दृष्टि आपके एलेवेंथ हाउस पर भी है, इसीलिए परिचित लोगों से लाभ आपको मिलेगा, नए अवसरों की प्राप्ति होगी, नेटवर्क से, सुपीरियर से आपको लाभ मिलेगा। आपके जो जीवन साथी हैं, आपके स्पाउस इस समय में अच्छा करेंगे। और यदि मान लीजिए महादशा अंतर्दशा अच्छा नहीं चल रहा है तो फिर अपने खान पान स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए।
मैं हमेशा महादशा अंतर्दशा की बात करता हूं फ्रेंड्स। ट्रांजिट अपने आप में कोई भी रिजल्ट नहीं दे सकते जब तक कि महादशा अंतर्दशा उसको इंडिकेट नहीं कर रहा है। अब हम लोग बात करते हैं शनि की। शनि पूरे वर्ष मीन राशि या लग्न वालों के लिए ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे और Saturn के लिए ट्वेल्थ हाउस में बैठना फ्रेंड्स बहुत अच्छा नहीं माना जाता है। सबसे पहले तो ट्वेल्थ हाउस के शनि आपको एक सेंस ऑफ लोनलीनेस देंगे। आप बहुत अकेला महसूस करेंगे। इसका कोई वजह नहीं होगा, लेकिन सडनली आप ऐसा महसूस करेंगे जैसे आप बिल्कुल लोनली हैं। इस समय में जिन लोगों की राशि मीन है, मतलब जिनका चंद्रमा मीन में है, उन लोगों के लिए क्या है, अभी लगभग एक वर्ष से साढ़े साती चल रहा है। आप लोग साढ़े साती से पीड़ित हैं, तो आप लोग थोड़ा सा ज़्यादा ही प्रॉब्लम्स फेस कर रहे होंगे। आप इस समय में अपने आप में सिमटे रहेंगे, बहुत ही इंट्रोवर्ट किस्म का स्वभाव आपका हो जाएगा। ट्वेल्थ में बैठे हुए शनि आपकी परीक्षा कई तरीके से लेते हैं। स्वास्थ्य की कुछ परेशानियां दे सकते हैं, अत्यधिक खर्चों की वजह से आपके फाइनेंसेस पर असर पड़ सकता है, माता-पिता से दूरी बढ़ सकती है, मित्र एवं संबंधियों का आप लोगों को इस समय में सहयोग कम मिलता है या नहीं मिलता है। तनाव के वजह से बहुत लोगों को नींद वगैरह की परेशानी होती है। पिता के स्वास्थ्य में भी कुछ कमी आ सकती है या उनके साथ आपके संबंध खराब हो सकते हैं। और ट्वेल्थ का शनि कोई सडन बड़ा खर्चा भी दे सकता है, और ये किसी के वजह से भी हो सकता है, फैमिली के किसी भी मेंबर की वजह से, आपके, आपके स्पाउस, आपके बच्चों के ऊपर खर्चा हो सकता है। तो इस चीज़ के लिए भी मेंटली प्रिपेयर्ड रहना चाहिए। लेकिन अच्छा ये है फ्रेंड्स कि शनि अपने मूल त्रिकोण में kumbha में बैठे हुए हैं, और शनि एवं गुरु की स्थिति ऐसी है कि इस वर्ष आपके दो भावों पर डबल ट्रांजिट का प्रभाव पड़ेगा। फर्स्ट मई तक आपके सिक्स्थ हाउस पर डबल ट्रांजिट का प्रभाव है, और इसमें क्या होगा, आपके जो कंपटीटर्स हैं उस पर आप विजय प्राप्त करेंगे। स्वास्थ्य संबंधित जो परेशानियां हैं उनको ये शनि ठीक करेंगे। ये शनि मेहनत करवाएंगे लेकिन रिजल्ट्स भी देंगे। और फिर सेकंड मई के बाद, जैसा मैंने पहले भी चर्चा किया, गुरु एवं शनि की सम्मिलित दृष्टि आपके नाइन्थ हाउस पर होगी।
तो शनि भले ही ट्वेल्थ में बैठे हुए हैं, लेकिन मार्च 2025 तक आपके भाग्य में वृद्धि में शनि मदद अवश्य करेंगे। इस वर्ष आप में से बहुत सारे लोगों के लिए लंबी यात्राओं का योग बनेगा और कुछ लोग विदेश भी जा सकते हैं। वैसे भी देखिएगा तो शनि ट्वेल्थ के स्वामी हैं, ट्वेल्थ में हैं और नाइन्थ पर दृष्टि कर रहे हैं, तो विदेश यात्रा के योग तो बहुत सारे लोगों के बनेंगे ही बनेंगे। इस डबल ट्रांजिट के प्रभाव से आपके पिता भी अच्छा करेंगे। आपका धर्म, आध्यात्म, दर्शन के प्रति रुचि बढ़ेगा। जो लोग उच्च शिक्षा में हैं वो लोग भी इस समय में अच्छा करेंगे। तो डबल ट्रांजिट कुछ हद तक संभाल ले रहा है। अब हम लोग बात कर लेते हैं राहु की। फ्रेंड्स, राहु पूरे वर्ष मीन राशि या लगन वालों के लिए आपकी लगन आपके पहले भाव में रहेंगे। राहु का गोचर या तो लगन से हो रहा हो या चंद्रमा के ऊपर से हो रहा हो, ये आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस में वृद्धि करवाता है, आपको चतुर और चालाक बनाता है। लेकिन ये आपको बहुत ज़्यादा सेल्फ सेंटर्ड, आत्मकेंद्रित भी बनाता है। आप सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं और लगन का राहु आपको बहुत ज़्यादा मटीरियलिस्टिक, बहुत ज़्यादा भौतिकवादी भी बना देता है। पैसा पैसा, इनकम, ध्यान उसी पर ज़्यादा रहता है। राहु के पहले भाव में बैठने का बड़ा प्रभाव ये भी होता है कि ये आपको एक इंडिपेंडेंट, बिल्कुल अलग तरीके से सोचने की सूझबूझ देता है। आप बिल्कुल लीक से हटकर चलते हैं। और राहु यदि लग्न में बैठ जाएं तो कभी-कभी कुछ बुरी आदतें भी ये आपको दे सकता है। अब जैसे धर्म कर्म से आपका मन विमुख हो सकता है, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल डिजायर आप में आ सकता है, गलत कार्यों को करने के प्रति, शॉर्टकट से पैसा कमाने के प्रति भी आपका रुझान बढ़ता है। यदि आपकी कुंडली में महादशा अंतर्दशा अच्छा चल रहा है तो लगन का राहु आपको आमदनी के नए सोर्सेज बना कर देता है और कई बार आपको सडन लाभ भी मिलता है। अच्छी स्थिति में होने पर लगन का राहु विदेश के साथ आपके संबंध बनाता है और कई लोगों को विदेश यात्राएं भी देता है। इस समय में आप लोगों को चाहिए कि चमक दमक से, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स से, झूठ बोलने से, किसी को कुचल कर आगे बढ़ने की टेंडेंसी से बचना चाहिए।
लग्न का राहु कई बार पेरेंट्स के health के लिए बहुत अच्छा नहीं माना जाता है, तो इस समय में अपने माता-पिता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना चाहिए। अब फ्रेंड्स हम लोग बात करते हैं केतु की। मीन राशि या लग्न वालों के लिए केतु पूरे वर्ष आपके सेवेंथ हाउस में रहेंगे और सेवेंथ भाव में भी केतु को बहुत अच्छा नहीं माना जाता है। आपके जीवन साथी के लिए, आपके प्रेम संबंधों के लिए, वैवाहिक जीवन के लिए, साथ ही आपके व्यावसायिक जीवन के लिए भी सेवेंथ हाउस के केतु बहुत उपयुक्त नहीं माने जाते हैं। इस समय में ध्यान ये रखना चाहिए कि व्यवसाय के क्षेत्र में कोई भी बड़ा और आमूलचूल परिवर्तन करने से बचना चाहिए। कोई भी मेजर चेंज जो लोग भी बिजनेस में हैं इस समय में बिल्कुल मत कीजिए। केतु क्योंकि कई बार आपको गलत डिसीजन की ओर ले जाता है। आपको इस समय में लगेगा कि आप अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन बाद में आपको समझ में आएगा कि आपने जो स्टेप लिया है वो गलत हो गया। इस समय में आपके स्पाउस के स्वभाव में एक अनप्रिडिक्टेबिलिटी, कभी नरम कभी गरम, ऐसा हो सकता है और इसके वजह से स्पाउस के साथ मतभेद हो सकता है। जो लोग भी पार्टनरशिप बिजनेस में हैं उनको अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ मतभेद हो सकता है। जो प्रेग्नेंट महिलाएँ हैं उनको इस समय में बहुत सावधानी रखनी चाहिए क्योंकि अबॉर्शन, मिसकैरेज की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। थर्ड हाउस में गुरु रहेंगे और सेवेंथ हाउस में केतु रहेंगे। याद है मैं आप लोगों को विवाह के बारे में कह रहा था कि जब केतु के सेक्शन में आएंगे तो मैं बताऊंगा। कुछ लोगों के विवाह के चांसेस तो बनेंगे, लेकिन सातवें में केतु का प्रभाव ये भी होता है कभी-कभी कि विवाह कुछ अनकन्वेंशनल तरीके का हो जाता है, तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। इस समय में गलत तरह के आरोप लग सकते हैं और इसके वजह से बदनामी हो सकती है, तो केतु सेवेंथ में है, इन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। अब मैं कुछ डेट्स आपको बताता हूं। इन तिथियों को आप लोग अपने दिमाग में रखिए, इसका विशेष ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला पीरियड है फ्रेंड्स फिफ्टींथ मार्च से लेकर फिफ्टींथ अप्रैल और उसके बाद फिफ्टींथ सितंबर से लेकर फिफ्टींथ अक्टूबर। इस समय में आपके लग्न और सेवेंथ हाउस में ग्रहण लगेंगे।
ये इंपॉर्टेंट है। ग्रहण के आसपास के समय बहुत सावधानी रखनी चाहिए। अपने एवं अपने स्पाउस के स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। साथ ही इस समय में कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना चाहिए। और जो लोग भी बिजनेस में हैं उन लोगों के लिए और भी ज़्यादा ध्यान रखने का ये समय होगा। इस समय में कुछ ऐसा काम मत कीजिएगा कि आपकी बदनामी हो। इसके बाद फ्रेंड्स दूसरा पीरियड आता है जिसमें अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है, वो है 23 अप्रैल से लेकर 1 जून तक। आपके लग्न में, आपकी राशि में इस समय में अंगारक योग का निर्माण होगा। इस समय में विशेष सावधानी रखनी होगी। अपने व्यवहार का इस समय में बहुत ध्यान रखिएगा। ऊबिएगा बिल्कुल मत, झगड़ा झंझट वाले स्थान से दूर रहिएगा। और जब मंगल एवं राहु बिल्कुल डिग्री में एक दूसरे के करीब हों तो उस समय में कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजन मत लीजिएगा। तीसरा पीरियड जिस पर ध्यान रखना है, मई महीने में देवगुरु बृहस्पति कंबस्ट हो जाएंगे, अस्त हो जाएंगे। जब देवगुरु बृहस्पति अस्त होते हैं तो वैसे भी कोई भी मांगलिक कार्य नहीं किया जाता है। जुपिटर इतने इंपॉर्टेंट प्लैनेट है और आप लोगों के लिए तो आपके स्वामी ही हैं। तो जब ये कंबस्ट हो जाएंगे तो उनके पूरे रिजल्ट्स आपको नहीं मिल पाएंगे। आपका मन थोड़ा सा अशांत रह सकता है, तो इस समय में बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी चाहिए और पेशेंस रखना चाहिए। फोर्थ पीरियड, चौथा पीरियड जिसका ध्यान रखना है वो है 9 अक्टूबर से देवगुरु बृहस्पति वक्री हो जाएंगे। तो आपके लग्न, आपके राशि के स्वामी जब रेट्रोग्रेड मोशन में जाएंगे तो इस समय में भी आपको ऐसा अनुभव होगा जैसे आपका काम जितनी तेजी से आगे बढ़ना चाहिए उतनी तेजी से नहीं बढ़ रहा है। बाधाएं आएंगी और आपको ऐसा लगेगा कि आप आगे जाने के बजाय पीछे की ओर जा रहे हैं। तो इस समय भी थोड़े से धैर्य की आवश्यकता होगी। यदि सहनशील बने रहिएगा और अपना काम करते रहिएगा तो बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि पूरे वर्ष मीन राशि या मीन लगन वालों को कौन से रेमेडीज़ करने चाहिए। देखिए, इस साल आपके लगन, आपकी राशि में एक तो राहु बैठे हुए हैं, दूसरे आपके ट्वेल्थ हाउस में शनि बैठे हुए हैं।
ये दो प्लैनेट्स थोड़े से गलत जगह में हैं और जो लोग मीन राशि के हैं, यानी कि जिनका चंद्रमा मीन का है, उन लोगों के लिए तो साढ़े सात ही चल रहा है। तो सबसे पहला रेमेडी हनुमान जी की पूजा आवश्यक हो जाती है। लगन में राहु हैं तो देवी की पूजा तो अवश्य करनी चाहिए। देवी भगवती की पूजा आप लोग यदि करते रहेंगे तो लग्न का बैठा हुआ राहु दुष्प्रभाव आपको नहीं दे पाएगा, उससे आप बचे रहेंगे। इसके अलावे आप ही के स्वामी के घर में राहु हैं, जुपिटर के हाउस में, इसलिए अपने घर में हमेशा विष्णु सहस्त्रनाम वगैरह आप सुन सकते हैं। चूंकि लग्न में राहु हैं इसलिए आप लोगों के लिए भी मैं कहूँगा, जैसा मैंने धनु वालों के लिए कहा था कि इस वर्ष घर पर कभी-कभी पूजा पाठ हवन वगैरह करवाते रहिए। अब जैसे रुद्राभिषेक है, सत्यनारायण भगवान का कथा है, दुर्गा सप्तशती का पाठ और हवन है, इन चीज़ों को यदि करते रहेंगे तो मुश्किल परिस्थितियों से बचे रहेंगे। तो ये था फ्रेंड्स 2024 मीन राशि या लगन वालों के लिए कैसा रहेगा उसका एक डिटेल्ड ब्यौरा। मुझे उम्मीद है आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा, लॉजिकल लगा होगा और डिटेल्ड लगा होगा। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक अवश्य कीजिएगा और भी अपने मीन राशि वाले फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। अपना प्यार, अपना आशीर्वाद इसी तरीके से मुझ पर बनाए रखिएगा। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। फिर से मुलाकात होगी अगले वीडियो में किसी और विषय के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव, भारत माता की जय।